Brought to you by Himalaya Pure Hands.
नमस्कार, Saurabh Dwivedi नाम है हमारा और आप देखना शुरू कर चुके हैं Lallantop Show. Delhi, UP या बिहार, ऐसे राज्यों में अगर पुलिस की कस्टडी में आरोपी मारा जाता है तो खूब बवाल होता है, नेताओं के बयान आते हैं, मामला कोर्ट कचहरी में भी जाता है। लेकिन ऐसा ही कोई मामला Kashmir का हो तो इतनी बात नहीं होती। लोग मान लेते हैं वहां तो ऐसा होता ही रहता है, पुलिस आतंकवादी बता रही है तो आतंकवादी ही होगा। लेकिन Kashmir में भी एक बेकसूर की जान उतनी ही कीमती है, वहां भी पुलिस से चूक हो सकती है, सुरक्षा बल गलत भी हो सकते हैं, किसी मासूम की जान भी जा सकती है। ऐसे ही आरोप लग रहे हैं। आरोप की सुरक्षा बलों ने तीन बेकसूरों को आतंकवादी बताकर मार दिया। तो असल में क्या हुआ, इस पर शो में आज विस्तार से चर्चा करेंगे। प्रदूषण को लेकर सुप्रीम कोर्ट में आज क्या कहा सरकार ने और जजों ने क्या कहा, इस पर भी बात होगी। लेकिन सबसे पहले दिन की सुर्खियां। पहली सुर्खी मध्य प्रदेश से है। एमपी सरकार ने राज्य में कोरोना महामारी संक्रमण को रोकने के लिए लगे प्रतिबंधों को हटाने का फैसला किया। अब सभी कार्यक्रम सामान्य तौर पर आयोजित होंगे। राज्य में ये प्रतिबंध मार्च 2020 से लागू थे। वक्त वक्त पर समीक्षा हो रही थी। आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पूरी तरह से हटाने की घोषणा की। यानी अब राजनैतिक, खेल, मनोरंजन, सांस्कृतिक, धार्मिक आयोजन पूरी क्षमता के साथ आयोजित किए जा सकेंगे। हालांकि कोरोना नियमों का पालन करना अब भी अनिवार्य होगा। दूसरी सुर्खी सुप्रीम कोर्ट से है। सुप्रीम कोर्ट में आज दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण की गंभीर समस्या को रोकने के लिए उठाए गए कदमों पर केंद्र और संबंधित राज्य सरकारों की ओर से दायर हलफनामे पर सुनवाई हुई। इस दौरान कोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकारों की कार्यशैली पर नाराजगी जताई। कहा, नौकरशाही सुस्त है, राज्य सरकारों के बीच तालमेल की कमी है। और क्या हुआ विस्तार से जान लीजिए। इस दौरान केंद्र की ओर से पेश हुए सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता, उन्होंने मौसम विभाग का हवाला देते हुए कहा कि 21 नवंबर के बाद मौसम बदलते ही स्थिति में सुधार की संभावना है। अभी कई पाबंदियां लगाई गई हैं। क्या कोई कोर्ट कोई सख्ती दिखाने से पहले 21 नवंबर तक का इंतजार कर सकता है? केंद्र की इस बात पर फटकार लगाते हुए कोर्ट बोला, हम हाथ पर हाथ रखकर मौसम बदलने का इंतजार नहीं कर सकते। दरअसल पिछली सुनवाई में केंद्र सरकार ने केंद्र सरकार के कर्मचारियों को घर से काम करने पर विचार के लिए कहा था। आज इस पर कोर्ट में हलफनामा पेश करते हुए केंद्र ने कहा, अगर सबको वर्क फ्रॉम होम में भेज भी दिया जाए तो कोई खास असर होगा नहीं, सड़कों पर सड़कों पर कुछ ही गाड़ियां कम होंगी। केंद्र सरकार की तरफ से जो सॉलिसिटर जनरल आए थे तुषार मेहता, वो बोले, दिल्ली जैसे छोटे राज्य में वर्क फ्रॉम होम हो सकता है, पर केंद्र सरकार के दफ्तरों को बंद नहीं कर सकते क्योंकि इसका असर पूरे देश पर होगा। इस पर कोर्ट ने कहा कि केंद्र के 1000 में से 100 दफ्तर एक ही जगह हैं, ऑफिस का समय भी तय है, फिर क्यों आपके कर्मचारी या अधिकारी एक ही बस या गाड़ी से ऑफिस नहीं आ सकते? इस पर सॉलिसिटर जनरल बोले, सरकार ने अपने कर्मचारियों को कार पूलिंग का सुझाव दिया है।
आज सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस रमना ने ब्यूरोक्रेसी को भी फटकार लगाई। कहा, पिछले 30 साल में जज के तौर पर अपने कार्यकाल के दौरान मैंने देखा है कि ब्यूरोक्रेसी कुछ करना ही नहीं चाहती। वो चाहती है कि हर फैसला और सुझाव कोर्ट दे। वो चाहती है कि हम उन्हें बताएं कि लड़ना कैसे है। वो चाहती है कि हम उन्हें बताएं कि आग कैसे बुझाएं और बाल्टी कैसे उठाएं। सुप्रीम कोर्ट ने प्रदूषण के लिए पराली जलाने को जिम्मेदार ठहराए जाने पर भी नाराजगी जाहिर की। पूछा कि आखिर किसान को पराली जलानी क्यों पड़ती है? फाइव स्टार होटल में बैठकर किसानों को दोष देना आसान है। कोर्ट ने यह टिप्पणी दिल्ली सरकार की दलील पर की, जिसमें दिल्ली सरकार ने कहा था कि प्रदूषण के लिए पराली जलाए जाना सबसे बड़ा कारण है। दिल्ली सरकार की तरफ से पेश हुए वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा, सब जानते हैं दो महीने में पराली जलाने की घटनाएं पीक पर होती हैं। ये भी बोले कि पराली जलाना दम घोटू प्रदूषण का बड़ा कारण है। इस मौके पर तुषार मेहता जो सॉलिसिटर जनरल हैं, वो बोले कि सरकार के एफिडेविट में प्रदूषण में पराली जलाने का योगदान चार से सात फीसदी ही बताया गया है, ये लेकिन ये साल भर का औसत है जो इन दो महीनों में बढ़ जाता है और पैंतीस से चालीस फीसदी तक हो जाता है। यानी जो पिछला दावा था केंद्र का वो अर्धसत्य जैसा था चार से सात वाला, इन दो महीनों में ये पैंतीस से चालीस फीसदी, इस पर गौर करिए आप। इसके बाद चीफ जस्टिस रमन्ना ने कहा कि प्लीज आप लोग कॉमन सेंस इस्तेमाल करिए, ये सीजन पराली जलाने का है, ये आंकड़े हमारे लिए जरूरी नहीं है, हम इन सब बातों को नजरअंदाज कर सकते हैं, मुख्य मसले पर फोकस कर सकते हैं। इस पर सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने टीवी डिबेट का हवाला देते हुए कहा कि इन पर दिखाए जाने वाले आंकड़े कोर्ट को गुमराह कर रहे हैं। इस पर कोर्ट बोला, टीवी चैनलों में होने वाली डिबेट ज्यादा प्रदूषण फैला रही है। इसके बाद चीफ जस्टिस एनवी रमन्ना ने कहा, 21 नवंबर के बाद हम कंप्लीट शटडाउन पर विचार करेंगे। मामले की अगली सुनवाई 24 नवंबर को होगी। अगली सुर्खी भी सुप्रीम कोर्ट से है। सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट के पूर्व जज जस्टिस राकेश जैन को लखीमपुर खीरी हिंसा मामले की जांच की निगरानी के लिए नियुक्त करने का फैसला किया है। लखीमपुर खीरी में 3 अक्टूबर को हिंसा हुई थी, 8 लोगों की मौत हुई। मरने वालों में 4 किसान जो कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे, बीजेपी के कार्यकर्ता और पत्रकार भी थे मरने वालों में। किसानों ने आरोप लगाया कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी के बेटे आशीष मिश्र ने जानबूझकर प्रदर्शनकारी किसानों को अपनी गाड़ी से कुचला। कोर्ट ने मामले की जांच के लिए गठित एसआईटी में 3 आईपीएस अधिकारियों एसबी शिरोडकर, पद्मजा चौहान और डॉक्टर प्रीतिंदर सिंह को भी शामिल किया है। सुप्रीम कोर्ट से एक और खबर सुन लीजिए। उसने आज आदेश दिया कि त्रिपुरा राज्य में हुई सांप्रदायिक हिंसा के मामले में पुलिस द्वारा सोशल मीडिया पोस्ट और रिपोर्ट को लेकर जो यूएपीए के मुकदमे दर्ज किए गए हैं दो वकील और एक पत्रकार के खिलाफ, इस पर कोई कठोर कदम नहीं उठाया जाना चाहिए। इन दोनों वकीलों ने त्रिपुरा का दौरा किया था और सांप्रदायिक हिंसा के बारे में एक फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट पब्लिश की थी, जिसके बाद त्रिपुरा की पुलिस ने यूएपीए के अंतर्गत प्राथमिकी दर्ज कर पूछताछ के लिए उपस्थित होने का नोटिस जारी किया था।
इसके अलावा जो दो पत्रकार एच डब्ल्यू न्यूज़ की वहां पर गई थी, इनके खिलाफ भी त्रिपुरा की सरकार ने मुकदमा कायम किया था, लेकिन अदालत ने इन दोनों पत्रकारों को जमानत दे दी है। इसके बाद मंत्री जी का बयान भी आया, बोले कि ये पत्रकार विपक्षी पार्टियों की शह पर काम कर रहे थे। मसला यह है कि त्रिपुरा में कोई भी उस सरकार के हिसाब से कथित हिंसा की जांच के लिए जाता है तो सरकार को वो अपने खिलाफ षड्यंत्र क्यों लगता है? वैसे षड्यंत्र की बात हो रही है, कंस्पिरेसी थ्योरीज की, विवादित बयानों की बात हो रही है, तो एक बयान और आपकी नजर। कंगना रनौत अभी आजादी को लेकर दिया बयान, उस पर विवाद थमा नहीं था कि एक और नया विवाद आ गया। कंगना ने कहा महात्मा गांधी के बारे में कुछ, उन्होंने महात्मा गांधी को सत्ता का भूखा और चालाक चालाक बताया। इंस्टाग्राम पर पोस्ट में लिखा कि वो चाहते थे कि भगत सिंह को फांसी हो। इसके साथ साथ उन्होंने लोगों को सलाह भी दी कि अपना हीरो समझदारी से चुने। मुझे लगता है कि सबसे पहले इस सलाह पर हमारे देश के हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को विचार करना चाहिए। अब आप कहेंगे कि आप हर चीज में हमारे प्रधानमंत्री को क्यों घसीट कर ले आते हैं? क्योंकि प्रधानमंत्री पूरे देश के नेता हैं, पूरे देश का उन्हें नेतृत्व करना है। देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है, लेकिन देश में हाल में एक नागरिक सम्मान से नवाजी गई एक्ट्रेस लगातार लापरवाही से भरे बयान दे रही हैं, मूर्खतापूर्ण बयान दे रही हैं, और अब राष्ट्रपिता पर यह धृष्ट टिप्पणी भी सामने आई है। वैसे घटिया टिप्पणी एक और आई है कंगना के बयान पर महाराष्ट्र सरकार में मंत्री विजय वडेट्टीवार की तरफ से। उन्होंने कहा, कोई नाचने वाली महात्मा जी के ऊपर अगर बात करती है तो उसका उत्तर देना मैं ठीक नहीं समझता। मंत्री जी से पूछना चाहिए इस मूर्खतापूर्ण टिप्पणी के बारे में, क्या नाचना गुनाह है? वैसे जाते जाते एक बात और, ये जो कंगना जी गांधी जी के बारे में बहुत सारी बातें कह रही हैं और उसमें कोई थप्पड़ के लिए गाल आगे करने वाली बात का जिक्र कर रही हैं, तो बता दिया जाए कि ये बात महात्मा गांधी ने हरिजनों पर हुए अत्याचार के संदर्भ में कही थी कि इतना अत्याचार हुआ है कि वो अगर क्रोधित भी हों, हिंसा के लिए भी उतारू हों, तो गाल आगे बढ़ा दीजिए और इस पर तमाचा भी मार दें तो दूसरा गाल आगे बढ़ा दीजिए। पर ये पढ़ी लिखी बातें हैं, व्हाट्सएप पर शायद कम सर्कुलेट होती होंगी। तो कंगना का एक घटिया बयान, उस पर मंत्री जी का एक घटिया बयान, देश भर में अब कंगना के विरोध में प्रदर्शन हो रहे हैं। I am sure मंत्री जी के विरोध में भी प्रदर्शन होंगे, प्रदर्शन चलते रहेंगे। लेकिन जब हमें अपनी ऐतिहासिक धरोहरों के बारे में सचेत होना चाहिए, उस समय इस तरह के बयानों का मतलब क्या है, किस तरह की फुटेज हासिल करने की कोशिश हो रही है और उसे किस तरह की समाज में स्वीकार्यता मिल रही है। आपके पास कोई कुछ टाइप करके भेज देता है सोशल मीडिया पर, आप हूबहू उनको मान लेते हैं। बेहतर हो उससे पहले अध्ययन किया जाए।
अब आगे बढ़ते हैं आखिरी सुर्खी की तरफ। यूपी में चुनाव आने वाले हैं, उससे पहले खूब सारी खबरें हैं। पहली खबर दल बदल की। आज समाजवादी पार्टी के चार एमएलसी यानी विधान परिषद के सदस्यों ने बीजेपी का दामन थाम लिया। इनमें सबसे प्रमुख नाम है रविशंकर सिंह उर्फ पप्पू सिंह, पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर के पौत्र हैं। बीजेपी में राज्यसभा सांसद नीरज शेखर, ये भी पहले सपा में थे, इनके भतीजे हैं। इसके अलावा पूर्व मंत्री मार्कंडेय चंद्र के पुत्र सीपी चंद्र, जो 2016 में सपा के समर्थन से गोरखपुर से एमएलसी बने थे, वो भी बीजेपी में आ गए। मुलायम सिंह के करीबी माने जाने वाले नोएडा से सपा एमएलसी नरेंद्र भाटी ने भी बीजेपी की सदस्यता ली है। अवैध खनन मामले में नोएडा की एसडीएम दुर्गा शक्ति नागपाल के द्वारा कड़ी कार्रवाई किए जाने के बाद यही नरेंद्र भाटी चर्चा में आए थे। इसके अलावा बुंदेलखंड क्षेत्र में झांसी जालौन ललितपुर सीट से एमएलसी रमा निरंजन भी सपा को अलविदा कह बीजेपी में शामिल हो गई हैं। चारों एमएलसी का कार्यकाल अगले साल मार्च में समाप्त हो रहा है। मार्च में ही सूबे में विधानसभा चुनाव भी होने हैं। इसके चलते एमएलसी के चुनाव पहले होंगे। नवंबर के आखिरी या दिसंबर के पहले सप्ताह में चुनाव का ऐलान हो सकता है एमएलसी के। विधान परिषद में स्थानीय निकाय क्षेत्रों के चुनाव में सत्ता में रहने वाली पार्टी को सियासी फायदा मिलता है। यही वजह है कि चुनावी पंडित कह रहे हैं कि चुनाव से पहले विपक्षी दल के एमएलसी बीजेपी में आ गए। इसके अलावा सुर्खियां यूपी से दो और हैं। प्रियंका गांधी चित्रकूट पहुंची, पूजा अर्चना की, अपनी जो महिलाओं को चालीस फीसदी रिजर्वेशन वाली बात है वो दोहराई और कार्यकर्ताओं को संबोधित किया। उधर अखिलेश यादव गाजीपुर के दौरे पर थे, साथ में राजभर थे। वहां पर उन्होंने एक्सप्रेस वे को लेकर अपना क्लेम दोहराया और योगी आदित्यनाथ सरकार पर हमला किया। ये थी आज की सुर्खियां। अब चलते हैं दिन की बड़ी खबर की तरफ। हम अपनी बात शुरू करें उससे पहले ये वीडियो देखिए।
अगर मेरे इंडिया गवर्नमेंटस अगर मे कह गि यह गि इंडिया गवर्नमेंटस अगर गुलाम मोहम्मद रथरस कह गि सो गि इंडिया गवर्नमेंटस अगर सलीमा रथरस कह गि सो गि तमिस अगर मुदस्सिर बेटी कह गो सो गि तमिस। हमें इंसाफ दो, कुर्बा को इंसाफ दो, अबीर को इंसाफ दो, इनाया को इंसाफ, तीन को इंसाफ। मैं अपनी बेटी के लिए इंसाफ नहीं मांग रही हूँ, मैं तीन बच्चों के लिए इंसाफ।
इस महिला की भाषा समझने में आपको दिक्कत हो सकती है, लेकिन इसके आक्रोश और दर्द को महसूस करने में भाषा आड़े नहीं आएगी। अपने 18 महीने की बच्ची को गोद में लिए सड़क पर बैठी ये महिला बस इतनी सी मांग कर रही है कि उसके पति का शव दे दिया जाए। इसके बच्चों को पिता का मुंह दिखाना है। ये डॉक्टर मुदस्सिर की पत्नी है। डॉक्टर मुदस्सिर उन चार लोगों में थे जो Srinagar में सुरक्षा बलों के encounter में दो दिन पहले मारे गए।
सोमवार रात को Kashmir से खबर इस रूप में आई कि सुरक्षा बलों को आतंकवादियों के खिलाफ बड़ी कामयाबी मिली है। encounter में आतंकवादी मारे गए। Kashmir से ऐसी खबरें आती रहती हैं, इसलिए किसी का ज्यादा ध्यान नहीं गया। लेकिन फिर मंगलवार को तीन परिवारों से रोते बिलखते वीडियो सोशल मीडिया पर आने शुरू हुए। कोई बच्ची अपने पिता की लाश मांग रही थी, कोई महिला पति के लिए बिलख रही थी। आरोप लगा कि पुलिस ने आतंकवादी बताकर बेकसूरों को मार डाला। तो असल में हुआ क्या, पूरी घटना क्या है, पुलिस क्या कह रही है, चश्मदीद या परिजन क्या कह रहे हैं, दोनों पक्ष बताते हैं। पहले पुलिस के हिस्से की कहानी। jammu Kashmir पुलिस के मुताबिक सोमवार यानी 15 नवंबर की दोपहर उन्हें आतंकवादियों के छिपे होने की खबर मिली। Srinagar के Hyderpora इलाके में बाईपास पर बने एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में। इसके बाद पुलिस, सीआरपीएफ और आर्मी की टीम वहां पहुंची, बिल्डिंग का घेराव किया। बिल्डिंग के टॉप फ्लोर पर आतंकवादी छिपे होने की जानकारी थी। सुरक्षा बलों ने बिल्डिंग के मालिक अल्ताफ अहमद डार को बुलाया। अल्ताफ ने बिल्डिंग का टॉप फ्लोर मुदस्सिर गुल नाम के आदमी को किराए पर दे रखा था, उसको भी बुलाया गया और दोनों को सुरक्षा बलों ने टॉप फ्लोर के कमरे खुलवाने के लिए भेजा। इन दोनों ने दरवाजे को नॉक किया, लेकिन अंदर से किसी ने खोला नहीं। थोड़ी देर बाद इन दोनों को दोबारा दरवाजा खुलवाने के लिए भेजा गया। इस बार दरवाजा खुला और कमरे के अंदर से दो आतंकवादियों ने फायरिंग शुरू कर दी। security forces के जवानों ने जवाबी कार्रवाई की। पुलिस का कहना है कि आतंकवादियों और सुरक्षा बलों की क्रॉस फायरिंग में अल्ताफ और मुदस्सिर फंस गए। पुलिस ने अल्ताफ और मुदस्सिर गुल को रेस्क्यू करने की कोशिश की, पर यह मुमकिन नहीं हो सका। Kashmir जोन के आईजीपी विजय कुमार को सुनिए।
मिलिटेंट्स दरवाज़ा खोल के अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दिया पिस्टल से। सेल्फ डिफेंस में हमारे लोग जो सर्च पार्टी था उसने भी फायर किया, उसमें encounter शुरू हो गया। फिर हम लोग थोड़ा सा encounter को रोके और ट्राई किया कि वहाँ से सिविलियन दोनों को रेस्क्यू करें, लेकिन जिस ढंग जगह वो लोग दोनों खड़ा थे वहाँ से निकालना बड़ा बहुत मुश्किल हो रहा था। तो के मिलिटेंट्स के फायरिंग में दोनों को पिस्टल से इंजरी हुआ, दोनों आ, मारे गए।
तो इस गन फाइट में कुल चार लोग मारे गए। बिल्डिंग का मालिक अल्ताफ अहमद डार, बिल्डिंग के टॉप फ्लोर को किराए पर लेकर बिजनेस करने वाला मुदस्सिर गुल, जो कि डेंटिस्ट भी था और बकौल पुलिस बिल्डिंग में अनऑथराइज्ड कॉल सेंटर भी चला रहा था। बाकी दो लोगों को पुलिस ने आतंकवादी बताया, जिसमें एक हैदर उर्फ बिलाल को पाकिस्तानी बताया जा रहा है और दूसरा आमिर लतीफ मागरे, जो jammu इलाके के रामबन का रहने वाला था। पुलिस का दावा है कि इन आतंकवादियों से तीन पिस्टल मिली, छह मैगजीन, कई मोबाइल फोन और कंप्यूटर भी। पुलिस के द्वारा शूट किया गया उस फ्लैट का एक वीडियो भी आया है, जिसमें कोई विस्फोटक सामग्री जैसी तो नहीं दिखी, लेकिन वीडियो बनाने वाला बार-बार कह रहा है कि ये हाइड आउट है, हाइड आउट।
पुलिस ने encounter के बाद चार शवों को Srinagar से करीब 70 किलोमीटर दूर हंदवाड़ा इलाके में ले जाकर दफना दिया। अब Kashmir में यह कॉमन प्रैक्टिस है कि सुरक्षा बल आतंकवादियों के शव परिजनों को नहीं देते, खुद दफनाते हैं। तर्क ये कि इससे लॉ एंड ऑर्डर की दिक्कत नहीं होती। लेकिन इस मामले में तो पुलिस ने आतंकवादियों के अलावा क्रॉस फायरिंग में मारे गए अल्ताफ और मुदस्सिर के शव भी उनके घर वालों को नहीं दिए। इसके पीछे पुलिस ने तर्क ये दिया कि ये OGW थे। OGW क्या होता है? Overground workers. आतंकवादियों को लॉजिस्टिक्स या इंफॉर्मेशन या किसी भी दूसरी तरह से मदद करने वालों को OGW कहा जाता है। पुलिस का कहना है कि मुदस्सिर उत्तर Kashmir से आतंकवादियों को अपने वाहन में लाता था, यानी लॉजिस्टिक सपोर्ट देता था, और अल्ताफ की बिल्डिंग में आतंकवादियों का हाइड आउट था, छिपने की जगह थी, इसलिए उसे भी OGW मान लिया गया। आईजी Kashmir ने कहा कि मारे गए आतंकवादियों ने ही कुछ दिन पहले पुलिस पर भी हमला किया था। प्रेस कॉन्फ्रेंस में आईजी विजय कुमार से पूछा गया कि कैसे मान लें कि अल्ताफ और मुदस्सिर आतंकियों की गोली से ही मरे हैं। आईजी का जवाब सुनिए।
मैंने खुद बोला है कि जो अल्ताफ का डेथ तो क्रॉस फायरिंग में हुआ है। मैंने ये नहीं कहा कि जो किसने मिलिटेंट ने मार दिया या हम लोग ने उसको encounter होती है, encounter होती है किसका गोली लगा ये तफ्तीश के दौरान होगा, किस जगह लगा। हो सकता है कि अगर उसके बॉडी से पिस्टल का राउंड लगा है तो ये हंड्रेड परसेंट मिलिटेंट ने मारा है। अगर एक एक का लगा तो हम कहेंगे कि हमारे फायर से लगा है पूरा। ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने देते हैं, हम उसमें चेक करते हैं।
तो ये तो पुलिस के हिस्से की कहानी हो गई। चश्मदीदों ने क्या कहा? कई अखबारों में चश्मदीदों का वर्जन छपा। इसके मुताबिक सिक्योरिटी फोर्स के लोग सिविल ड्रेस में आए और सभी दुकानों के शटर बंद करने के लिए कहा। फिर करीब 30 लोगों को बिल्डिंग से 50 मीटर दूर एक शोरूम में इकट्ठा किया, उनके फोन ले लिए और उसके बाद बिल्डिंग की घेराबंदी हुई। चश्मदीदों के मुताबिक अल्ताफ और मुदस्सिर को सिक्योरिटी फोर्सेज वाले बिल्डिंग में लेकर गए। 20 मिनट बाद उन्हें दोबारा लेकर गए। इस बार गोलियों की आवाज़ सुनाई दी और वो वापस नहीं आए। अब आते हैं परिवार के वर्जन पर। बिल्डिंग के मालिक अल्ताफ अहमद के परिवार का कहना है कि अमूमन वो 6 बजे तक घर आ जाते थे, लेकिन उस दिन नहीं आए तो फोन किया गया जो कि बंद मिला और फिर खबर आई encounter की। अल्ताफ की बेटी का बयान सुनिए।
दस बजे की अराउंड मेरे चाचू को कॉल आया और उसने रोना स्टार्ट कर दिया। मैं घर पे ही थी तो सड़क पे चीखने चिल्लाने की आवाज़ स्टार्ट हो गई। मैं बहुत डर गई, मैं उठी और मैं भाग गई। मैं अल्लाह ताला से दुआएं मांग रही थी, मैं अल्लाह ताला से दुआएं मांग रही थी।
वो बोल वो बोलो वो बोलो फाइक भाई ने जो बोला कि वहाँ पे उसको कितनी बार मौका दिया अंदर,
फाइक भाई ने, मेरी कज़न ने बोला उसको तीन बार ऊपर चढ़ाया है।
जो कजन ऑलरेडी उधर था उसके साथ,
जो कज़न उधर पे था, जो गवाही दे रहा था, जो उसने देखा अपनी आंखों से, तीन बार उसको ऊपर चढ़ाया, तीन बार, और दो बार छोड़ा उसको, तीसरी बार मार दिया।
और फिर तीनों बार छोड़ा, तीसरी बार फिर उसको मार
ये क्या मतलब होता है? वो कहाँ से आप लोग को?
और जो वहाँ गवाह अगर कोई था तो प्रूफ है ही नहीं कोई मिलिटेंट का।
ना सामान दित और और अगर और वहां से गन शॉट हुआ कोई?
वहाँ पे आम लोगों को मारा गया, वहाँ सिविलियंस को मारा, और वहाँ से एक भी गन शॉट वापस नहीं हुआ। यहीं से इन्होंने फायरिंग की और आम लोगों को मारा। वहाँ से वहाँ पे एक भी मिलिटेंट नहीं था उस वक्त। और उसको पहले मेरे पापा को पहले चढ़ाया है, एक बार चढ़ाया है, वापस छोड़ा है, दूसरी बार चढ़ाया है, वापस छोड़ा है, तीसरी बार उसको फायरिंग की है और वो पुलिस ऐसे भागे। उस बात की उस बात का मेरा कज़न गवाह है। और वहाँ जो डॉक्टर जो जो शहीद हो गए हैं, जो वहाँ पे थे, जो गवाह जो गवाह थे उस मौके के, उनको भी शहीद किया गया है।
डॉक्टर मुदस्सिर के परिवार का भी कहना है कि उनका आतंकवादियों से कोई लेना देना नहीं था।
इंसान था वो, कोई ऐसा लुच्चा लफंगा नहीं था। सो उस बड़े खानदान पे सह बिलोंग करा, वो कोई कुल फकीर छठ फकीर नहीं, वो बहुत बड़ी फैमिली से बिलोंग करता है, वो बहुत बड़ा डॉक्टर है, सीनियर डेंटल डॉक्टर है, वो कोई छठ फकीर नहीं है। उसकी बॉडी वापस दे दो प्लीज़। बह छसो नौकर, सारी नौकर खानदान
ज़रूरत कहें, अस दीतो खाली डेड बॉडी तमिस, बाकी को तमिस अस दीतो डेड बॉडी। अस रात अपील करान, अस दीतो डेड बॉडी, अस दीतो डेड बॉडी तमिस, वोन कित पे कोरुवो तमिस, क्या कोरुवो, अस दीतो डेड बॉडी तमिस।
इन कथित OGW के अलावा जिस आमिर लतीफ़ मागरे को पुलिस ने आतंकवादी बताया है, उसके परिवार का भी बयान आया है। आमिर के पिता ने कहा कि उन्होंने तो खुद पत्थर से आतंकवादी को मारा था, वो कैसे आतंकवादी हो सकते हैं।
मेरा बच्चा Srinagar में काम कर रहा था। जब मैं सुबह उठा तो मैंने सुना कि उसको किसी ने मार दिया। उसके बाद जब मैंने सुना, मैंने सरपंच वगैरह सब साथ लाए, मैंने कहा डेड बॉडी को लाएंगे। तो वहाँ जब हम पहुँचे, पुलिस कहने लगी कि ये मिलिटेंट था, जबकि मैंने खुद मिलिटेंट मारे हैं, गोलियां खाई हैं। पूरा परिवार हमारा जनाब माइग्रेंट है और हम माइग्रेंट होने की वजह से हम ही मिलिटेंट बन गए। हमें इंसाफ ही नहीं मिल रहा है। हम हम कहाँ हिंदुस्तान में क्या करेंगे? हम हम तो पक्के हिंदुस्तानी थे, लेकिन हम ही मिलिटेंट बन गए। मैं ये गवर्नर साहब से अपील करता हूँ कि मुझे इंसाफ मिलना चाहिए, मुझे बच्चे की डेड बॉडी मिलनी चाहिए।
इस कथित आतंकी के गांव वालों का भी बयान आया। कहा कि 2004 से इनके परिवार को पुलिस ने सुरक्षा दे रखी थी। ये आतंकी था तो सुरक्षा क्यों दी थी?
अगर ये मिलिटेंट था, इसके घर में फोर्स क्यों है? ये एक सोचने वाली बात है। अगर एक बंदा मिलिटेंट है, ये तो ये लतीफ़ मागरी जो है, इसका जो इसका लड़का गुजर गया, इसको गवर्नमेंट ने क्यों इसको अवार्ड दिया, प्रोटेक्शन क्यों दिया?
प्रोटेक्शन दी है, प्रोटेक्शन क्यों दी है?
इसको गवर्नर ने जनाब अली सिक्योरिटी दी है आज कम से कम पंद्रह साल पहले से। इसके घर में ये फोर्स क्यों दी? अगर ये मिलिटेंट है, अगर ये मिलिटेंट था, उस फोर्स ने क्यों नहीं इंफॉर्मेशन दी इसके घर में मिलिटेंट है? उसको क्यों नहीं पकड़ा? अगर वो शरेआम उधर काम कर रहा था, मजदूरी कर रहा कर रहा था, और उसको क्यों नहीं इन्होंने पकड़ा? आज क्यों इन्होंने बोला ये मिलिटेंट है? अगर हमें बॉडी वापस नहीं मिली और कल हम धरना लगाएंगे रामबन में, पूरा हाईवे हम बंद करेंगे।
encounter के बाद रामबन के इलाके में तनाव के चलते धारा 144 लगाई गई है। Srinagar में आज मारे गए परिवारों ने प्रदर्शन किया, न्याय की मांग की। पीडीपी चीफ महबूबा मुफ्ती भी इन प्रदर्शनों में शामिल हुई। सुनिए उनका बयान।
डेड बॉडीज मांग रही है, लाशें मांग रही है और ये सरकार इतनी जालिम है कि मारने के बाद उनकी डेड बॉडीज भी नहीं दे रही है। तो हम यही कहते हैं कि ये सिलसिला नहीं चलेगा।
इससे Kashmir में हालात और खराब होंगे। jammu Kashmir को पहले ही इन्होंने बर्बाद कर दिया है, तबाह कर दिया है। एक स्टेट स्पेशल स्टेट से यूनियन टेरिटरी बना दिया है।
Kashmir के सभी बड़े नेता जांच की मांग कर रहे हैं, जबकि मारे गए लोगों के परिवार शव की मांग। वैसे ये कितनी अफसोसजनक बात है कि परिवारों को जांच का भरोसा नहीं है। इंसाफ के नाम पर बस इतनी उम्मीद लगाते हैं कि उन्हें शव मिल जाए। पिछले दिनों गृह मंत्री अमित शाह Kashmir के दौरे पर गए थे। कहा था कि वो पाकिस्तान से नहीं, Kashmir के युवाओं से बात करेंगे। मोदी सरकार कश्मीरियों में भरोसा बढ़ाने की बात करती है। सेना की तरफ से भी कई वेलफेयर प्रोग्राम चलाए जाते हैं, लेकिन इन सब पर पानी फिर जाता है जब किसी निर्दोष को मारने के आरोप लगते हैं। हम नहीं जानते कि मारे गए चारों लोग आतंकवादी घटनाओं में शामिल थे या नहीं, लेकिन इस encounter पर सवाल उठ रहे हैं। सरकार और सुरक्षा बलों को अपना इकबाल बुलंद रखने के लिए घटना की निष्पक्ष जांच करानी चाहिए। अगर पुलिस ने लोगों को ह्यूमन शील्ड की तरह भी इस्तेमाल किया है तो ये भी अपराध है, इसलिए जांच जरूरी है ताकि Kashmir के लोगों का भरोसा बना रहे। आज के शो में इतना ही। आखिरी में कू की राय। इस सेगमेंट में हम सोशल मीडिया पर लोगों से उनकी राय या पोल के जरिए रुझान रुझान जुटाते हैं। आज हमने पूछा था कि दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण से निपटने के लिए सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए। योगिता सिंह नाम के यूजर ने लिखा कि केंद्र और राज्य सरकारों को पर्यावरण संरक्षण से संबंधित कड़े कानून बनाने चाहिए और सख्ती से पालन कराना चाहिए। रमन तिवारी ने लिखा कि कारखानों की चिमनियों से लगातार भारी मात्रा में कार्बन मोनोऑक्साइड और दूसरे रासायनिक धुएं का उत्सर्जन होता है। इस प्रदूषण को वायु के कम करने के लिए फैक्ट्रियों पर कड़ी निगरानी जरूरी है। इस तरह के और भी सुझाव आए। अगर आप भी कू पर हमारे पोल का हिस्सा बनना चाहते हैं तो Lallantop को फॉलो करें। हम शो पर नतीजे दिखाएंगे, कमेंट्स भी दिखाएंगे। हैशटैग इस्तेमाल करें एल टी शो ऑन कू। आज के Lallantop Show में इतना ही। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। शुभ रात्रि।